सभी को मेरी नमस्ते, मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली। मैं आज आप लोगों के लिए जो धनिए की पंजीरी बनती है जन्माष्टमी पे स्पेशल ये प्रसाद बनाया जाता है, वही लेके आई हूँ। और लड्डू में और पंजीरी में क्या फ़र्क होता है वो भी आज मैं बता दूँगी। और इसमें एक ख़ास चीज़ जो क्या डलेगी वो भी बताने वाली हूँ, उसके बगैर ये प्रसाद अधूरा होता है। तो देखिए, हमने गैस पे कढ़ाई रखी है और उसमें मैंने एक कटोरी धनिया लिया है, साबुत धनिया है ये। इसको हम क्या करें, हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे, मात्र दो से तीन मिनट भी नहीं लगेंगी इसको ड्राई रोस्ट करने में। और ये मैं सिम गैस पे कर रही हूँ, बिल्कुल धीमी आंच पे। और ये देखिए खुशबू आने लगी है बिल्कुल धनिया की। तो अभी गैस की फ्लेम को बंद करके थोड़ा सा हम चला लेते हैं दो चार बार ऐसे ही, क्योंकि कढ़ाई हमारी गर्म है। और अभी इसको ठंडा करने के बाद हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं, ग्राइंडर जार में, और अभी इसको पीस लेंगे। बहुत बारीक भी नहीं पीसना है और बहुत मोटा भी नहीं पीसना है, मीडियम सा हमने इसको पीसना है। कैसा पीसना है देखिए मैं दिखा देती हूँ एक बार। ये देखिए ऐसा हमने पीसना है। अभी क्या कर लेते हैं, अभी करते हैं हम गैस पे फिर से वही कढ़ाई रख लेते हैं। और ये छोटी वाली चम्मच है, ये मैंने भर के दो घी की डाली है। एक कटोरी धनिए के लिए ये बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट है पंजीरी के लिए। ये मैं पंजीरी के लिए बता रही हूँ गाइज, लड्डू के लिए भी बता दूँगी, जो धनिए के लड्डू बनते हैं उसके लिए भी मैं अभी बता दूँगी। ये मैंने कुछ बादाम चॉप कर रखे हैं, पतले पतली स्लाइसेस में काट काट रखे हैं। इनको हम हल्का सा भून रहे हैं घी में, क्योंकि देखिए हर ड्राई फ्रूट की भूनने की टाइमिंग अलग होती है, तो उसी हिसाब से हम डाल रहे हैं। तो अभी मैंने इसके बाद काजू डाले हैं और बस बहुत टाइम नहीं लगता इसमें, ये फटाफट बन के तैयार हो जाता है। इसके बाद हमने लिए हैं मखाने, और मखाने को भी मैंने कट कर रखा है, तो मखाने अभी भून रहे हैं हम। और वैसे आपके जो फेवरेट ड्राई फ्रूट हैं आप वो ऐड कर सकते हो इसमें। अभी हमने डाली है किशमिश, क्योंकि किशमिश ना तुरंत ही भुन जाती हैं। अभी देखना तुरंत ये फूल जाएंगी। और लास्ट में हम क्या डालेंगे, जो गोला होता है हमारा नारियल, नारियल का जो सूखे वाला गोला होता है, गिरी भी बोलते हैं इसको, तो ये वही हमने डाली है कद्दूकस करके थोड़ा सा। तो ये देखिए हमारे ड्राई फ्रूट तो अच्छे से भून चुके हैं। अभी हम क्या डालेंगे, जो हमने धनिया पीसा था वो मैं फिर भी कटोरी के मेजरमेंट से आपको दिखा रही हूँ कितना है। ये देखिए ये एक कटोरी हमारा है। और अब इसमें मीठा कैसे डालेंगे वो भी बताऊंगी, और एक ख़ास चीज़ जो मैंने आप लोगों को बताई थी वो क्या है वो भी बताऊंगी। अब देखिए अभी मैं लड्डू का भी इसी के बाद सारा मतलब मेजरमेंट बताने वाली हूँ कि आप इसी से लड्डू भी कैसे बना सकते हो। और ये प्रसाद आप लोगों को पता है कि ये कान्हा जी को बहुत प्रिय है और ये प्रसाद हमेशा ज़रूर रखा जाता है फेस्टिवल में, जो भी हमारे त्यौहार होते हैं और ख़ासकर जन्माष्टमी पे तो ये प्रसाद ज़रूर मिलेगा आप लोगों को। हर प्रसाद के पहले, सबसे पहले ये तो ज़रूर ही मिलेगा। मैं तो मंदिर में जितनी बार गई हूँ तो मुझे पुड़िया में ये मिलता है, तो मैंने भी चढ़ाया भी है मंदिर में भी। तो ये देखिए ऐसा है इसकी, मतलब जो जिसमें हमने घी डाला था। अब ये ठंडा हो चुका है, इसमें हमने डाली है ये खांड। अगर आपके पास खांड नहीं है आप चीनी भी डाल सकते हो। तो खांड की क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, देखिए धनिए में थोड़ी सी खांड ज़्यादा डलती है। एक कटोरी हमने धनिया लिया है, वो इक्वल कटोरी थी, तो ये कटोरी मैंने बिल्कुल फुल भर के ली है। तो थोड़ी सी ज़्यादा खांड जाती है क्योंकि ये थोड़ा हल्का कड़वापन ना आए इसका और उसका स्वाद ना आए, इसीलिए। तो देखिए ऐसी है पंजीरी, इसको बोलते हैं पंजीरी। अब इसी के आपने लड्डू बनाने हैं तो आपने क्या करना है, इसको भूनते टाइम घी आपने ज़्यादा डालना है ताकि आपकी बाइंडिंग हो जाए। बस इतना सा फ़र्क है, बाकी आप धनिए के लड्डू बनाओ या फिर पंजीरी बनानी है तो आपने इतना ही क्वांटिटी में घी डालना है, इससे ज़्यादा गीली पंजीरी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। और ये देखिए अभी हमने कर ली है सर्व। और इसके ऊपर एक क्या जो ख़ास चीज़ है जिसके बगैर ये प्रसाद अधूरा है, मैं बार-बार बोल रही हूँ। और हाँ, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा इसी बात पे, और लाइक और शेयर तो बनता ही है। तो बिल्कुल फ्री में होता है ये, बिल्कुल पैसे नहीं लगते हैं। और इस जन्माष्टमी पे ज़रूर बनाना। और ये है वो ख़ास चीज़, ये तुलसी दल है। तुलसी दल के बगैर ये प्रसाद अधूरा है, कान्हा जी इसको स्वीकार नहीं करेंगे। तो कान्हा जी के प्रसाद में तुलसी दल ज़रूर डालिएगा आप। तो ये देखिए कितनी प्यारी हमारी लग रही है ना, लजीज बिल्कुल खाने का हो गया है मन, लेकिन पहले लगेगा वो कान्हा जी को। बाय बाय, टेक केयर। आप भी जन्माष्टमी अच्छे से मनाना, हैप्पी जन्माष्टमी।